हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब। ip university की कुछ बढ़िया इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप लोगों के लिए आई है और जो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग अटेंड कर रहे थे BBA कोर्स के लिए, और उनके लिए भी बहुत ही बड़ी अपडेट है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट मेरे पास कमेंट सेक्शन में बोल रहे थे कि सर हमारी जो है लास्ट टाइम पे पेमेंट मिस हो गई थी और हम कहीं बाहर थे, हमने ध्यान नहीं दिया। तो उनके लिए गुड न्यूज़ आई है कि आप लोगों के लिए डेट एक्सटेंड करी गई है, यानी कि आज की डेट में आप लोग अपनी जो है पेमेंट कंप्लीट कर सकते हैं। जी हाँ, पार्ट एकेडमिक फ़ीस का जो लास्ट डेट था वो इन्होंने रखा था पहले 28 के अराउंड रखा था, 27 तक आप विड्रॉल ले पा रहे थे। तो यहाँ पे क्या कराया इन्होंने 60,000, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अप्रोच करा होगा यूनिवर्सिटी को कि भाई हमारा जो है पेमेंट रह गया है, तो यहाँ पे आप लोगों को पेमेंट करने का ऑप्शन मिल रहा है 60,000 का, that is a part academic fee. बाकी की फीस आप लोगों को कॉलेज में पे करनी है जब आपको रिपोर्टिंग के लिए बोला जाएगा। तो इस तरीके से आप लोगों की जो डेट्स है वो चेंज हो गई है कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। राउंड टू जो आप लोगों का अब जो है 29 से स्टार्ट होगा और उसके लिए भी फ्रेश रजिस्ट्रेशन ले जाएंगे, यानी कि कल से फ्रेश कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, और एक तारीख तक आप लोग जो है इसको भर सकते हैं, यानी कि 29 से 1 तक आप लोग अपने रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। 29 से 1 तक आप लोग राउंड टू की चॉइस फिलिंग कर पाएंगे। उसमें आपको सारे ऑप्शन मिलते हैं, एडिट करने का, मॉडिफाई करने का, ऐड करने का, डिलीट करने का, सभी ऑप्शन आपके पास रहेंगे। और जो स्टूडेंट नए रजिस्ट्रेशन करेंगे उनकी जो डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन है वो भी 29 से लेके 1 तारीख के बीच में हो जाएगा। सेकेंड राउंड का रिजल्ट आप लोगों का 3 से 4 तारीख के बीच में डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो अब आप लोगों का प्रोसेस बहुत ही जल्दी जल्दी खत्म होने वाला है। जैसा कि आप सभी को पता है यूजीसी की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त से आप लोगों का सेशन स्टार्ट करना है यूनिवर्सिटीज़ को, और ये सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए इंप्लीमेंट होता है। तो आप लोगों को कुछ इस तरीके से ही डेट्स देखने को मिल रही होंगी कि देखिए 3 से 4 को खत्म हो जाएगा आप लोगों का प्रोसेस सेकंड राउंड का, उसके बाद मोस्ट प्रोबेबली 8 से 9 तारीख के बीच में आप लोगों को थर्ड राउंड खत्म हो जाएगा। देन स्लाइडिंग और 16 से मोस्ट प्रोबेबली आप लोगों के जो है कॉलेजेस स्टार्ट कर दिए जाएंगे। तो आप लोगों के पास अभी जो टाइम पीरियड है इसका पूरा पूरा बेनिफिट लेना है जो आज आप लोगों को मिला है। तो आज की डेट में आपको अपनी रिमेनिंग जो फीस थी वो पे कर लेनी है। बाकी उसके बाद जो आगे का प्रोसेस है वो मैं आपको कंटिन्यू करके बताऊंगा जब आप लोगों के लिए कोई न्यू अपडेट आएगी तब। और आप अपने कोर्स के लिए खुद से अपने इन्फॉर्मेशन का ध्यान रखिए, क्योंकि यूनिवर्सिटी अब पर्टिकुलरली हर एक कोर्स को अलग अलग से नोटिफिकेशंस दे रहा है, तो आप लोगों को अपने कोर्स की पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन रखने की ज़रूरत है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye, take care, thank you so much.